Hello friends, welcome to our channel Jharkhand Pariksha. Students, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट जो है वो सामने निकल कर आ रही है। अनाउंसमेंट ये है कि झारखंड हाई कोर्ट ने राज्य सरकार के फैसले को सही ठहराया है, यानी कि जो याचिका दायर की गई थी डबल बेंच में झारखंड हाई कोर्ट में कि उम्र सीमा में छूट दी जानी चाहिए आपके अपकमिंग सेवेंथ जेपीएससी को लेकर, उसमें जो है झारखंड हाई कोर्ट ने स्टूडेंट्स के विपरीत अपना फैसला सुनाया है। कल तक अगर आप अपडेटेड रहे होंगे तो बहुत हद तक ऐसा माहौल लग रहा था कि ये जो डिसीजन है ये आपका स्टूडेंट्स के फेवर में जाएगा, लेकिन जो आज डिसीजन आया है वो इसका ठीक विपरीत है। जो डबल बेंच की सरकार है उन्हों सॉरी जो डबल बेंच ने जो कहा वो आपका झारखंड हाई कोर्ट के सिंगल बेंच के बातों को ही सही रखते हुए उसे ही आगे बढ़ाया है। अब क्या कहा है थोड़ा सा इसे सुन लीजिए। यहाँ पर लिखा हुआ है कि इस दौरान अभ्यर्थी को अभ्यर्थियों को बहुत बड़ा झटका लगा है। सुनवाई के दौरान अदालत ने सरकार के उम्र उम्र निर्धारण की सीमा को ही सही माना है। कोर्ट ने मौखिक रूप से कहा कि अभ्यर्थियों के प्रति हमें सहानुभूति है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट कोर्ट के आदेशों से हम बंधे हुए हैं, इसलिए अदालत इस मामले में अभ्यर्थियों को अंतरिम राहत नहीं दे सकती। ऐसे में अपील जो है वो खारिज की जाती है। इसमें क्या है ना, अदालत ने डिटेल आदेश जो है बाद में पारित करने को कहा है और इस संबंध में जो है रीना कुमारी सहित अन्य ने हाईकोर्ट में अपनी याचिका दाखिल की थी। ठीक है, ये तो हो गया आपका। अब क्या था, अगर आप लोग ये चीज़ नहीं पता है तो आप थोड़ा सा बैकग्राउंड जान लीजिए इसमें कि इसमें क्या हुआ था ना, उम्र सीमा को लेकर एक अगस्त उम्र सीमा जो रखी गई थी वो एक अगस्त 2011 रखी गई थी, लेकिन बाद में सरकार ने नियुक्ति के विज्ञापन को रद्द कर दिया। इसके बाद सरकार ने जेपीएससी परीक्षा नियमावली बनाई और फिर से दोबारा विज्ञापन जारी किया। इसमें उम्र सीमा एक अगस्त 2016 लिख दी। दो तो बहुत डिफरेंस देख रहे हैं ना, कहाँ 2011 था, अब आपका 2016 हो गया, यानी यहाँ पर जो है आपका पाँच साल का डिफरेंस आ गया। जबकि यह परीक्षा आपका सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस के रिक्त पदों के यानी कि चार साल का है। ठीक है, नियमानुसार जो है नियम कहता है कि आपको हर साल सिविल सर्विसेज की परीक्षा लेनी है, लेकिन जेपीएससी ने चार साल के रिक्त पदों पर नियुक्ति के लिए एक साथ ही विज्ञापन जारी किया। ऐसे में क्या था, ये टाइम लैप्स के चलते जो है बहुत सारे स्टूडेंट्स की जो है उम्र सीमा की जो क्राइटेरिया है वो लोग सेटिस्फाई नहीं कर पाए, उम्र निकल गई। तो ऐसे में जो है उन्होंने जो है अपनी याचिका दायर की थी। ठीक है, तो अब फैसला आपको समझ आ गया। और एक इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट चलते चलते बता दूं कि आपका अब जो है ना कोई हम लोग प्रोबेबिलिटी पे नहीं चलने वाले हैं, अनुमान भी नहीं लगाएंगे। आपका एग्ज़ाम का डेट जो है वो आपका फिक्स हो गया है, नाइनटीन्थ ऑफ सेप्ट को आपका एग्ज़ाम होने वाला है। ठीक है, पहले क्या था आपका जो एक्सपेक्टेड डेट था ट्वेल्थ ऑफ सितंबर 2021 को, उसमें नहीं होगा। एक फिक्स डेट जो है जेपीएससी की बैठक में लिया गया है, वो है आपका 19 सितंबर। तो आप एश्योरिटी के साथ चलिए, कन्फर्मिटी के साथ जी जान लगा दीजिए, डेट आ चुका है जेपीएससी का। जी हाँ, ये है आपका 19 ऑफ सितंबर। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि आप लोग को हम लोग के चैनल से क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए। पहला बात तो जो योजना का जो चैप्टर है आपका 16 मार्क्स का, वो मैं आपको पूरा करा दूंगा और तीन पार्ट से आपका बचा हुआ है योजनाओं को लेकर। मैंने जो है अभी तक आपको टोटल 18 योजना कराया है और मैं टोटल 30 यानी कि आपका 12 योजना और बचा हुआ है जो आपका तीन वीडियो लेक्चर में मैं कंप्लीट कर दूंगा। टोटल 30 योजना हो गया। और दूसरा हो गया आपका करंट अफेयर सीरीज़। अभी तक हम लोगों ने नवंबर दिसंबर तक का कर लिया है, बचा छः महीना का, वो मैं आपको 28 से 29 तारीख के तक में कंप्लीट करा दूंगा। तीसरा रहा नीति। नीति में बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको मैं झारखंड जो गैजेट है वहीं से डायरेक्ट पीडीएफ डाउनलोड करके पढ़ाऊंगा। कोई पेपर कटिंग नहीं होगा, कोई बुक का कटिंग नहीं होगा, डायरेक्ट सोर्स से ही पढ़िए, क्योंकि बुक्स में कितनी गलतियां होती है ये आपको भी पता है, खास करके जो बुक्स आपको झारखंड डेडिकेटेड करके बनाई गई होती है। पहले तो हम लोग इंडस्ट्रियल पॉलिसी पे पढ़ेंगे, पूरे डिटेल में समझेंगे। दूसरा हो गया खेल नीति 2021, industrial promotional and investment policy 2021 हो गया। तीसरा हो गया आपका पर्यटन नीति यानी कि टूरिज्म पॉलिसी, इस पर डिटेल में चर्चा करेंगे। उसके बाद आपका बिजली पर जो आपका बिजली विभाग के ऊपर जो लाया गया है नीति, उस पर भी हम लोग डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। तो इतना सारा पॉइंट्स जो है वो हम लोग अपकमिंग आपका वन वीक के अंदर में कंप्लीट कर देंगे। तो आप अपने स्टूडेंट्स तक हम लोगों के चैनल को पहुंचाइए ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स जो है इससे लाभान्वित हो सकें। ठीक है, चलिए मिलते हैं झारखंड के अगले वीडियो लेक्चर में। स्टडी करते रहिए, कॉन्फिडेंस बूस्टअप रखिए। चलिए बाय।